नमस्कार दोस्तों and welcome back to your own channel. So guys, अब हम एक नई थीम के साथ आप लोगों के साथ आए हैं और इस पर्टिकुलर थीम पे हमने क्या क्या ऐड करा है वो हम आप लोगों को बताएंगे। गाइस, सबसे पहली बात आप लोगों को पता है कि हमने फाइव Intraday स्टॉक्स जो आप लोगों के लिए लेकर आते हैं वो तो ऐड है ही, प्लस हम आपको NIFTY bank nifty के targets and stop loss provide कराएंगे, प्लस हम आपको ऑप्शन कॉल भी प्रोवाइड कराया करेंगे। डेली बेसिस पे नहीं करवाया करेंगे, हम बेसिकली दो दिन छोड़ के आप लोगों को प्रोवाइड कराएंगे, यानी कि एक हफ्ते में तीन या चार बार आप लोगों को ऑप्शन कॉल्स प्रोवाइड होंगी, जो आपको इस पर्टिकुलर एक्सपायरी के अंदर आपको डेफिनेटली बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकती है। सो गाइस, ये जो पर्टिकुलर आज ऑप्शन मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, ये दस हज़ार से बीस हज़ार तक के अंदर अंदर भी पैसा कमा के दे सकती है। सो, हम इसके आने वाली वीडियो में बात करेंगे, अगली आगे इस वीडियो में आगे बात करेंगे। सो गाइस, हम देख रहे थे कि मेरे जो व्यूअर्स थे वो लोग कह रहे थे कि जो वीडियो है वो बहुत लंबी हो जाती है जब आप लोग चार्ट्स में समझाते हो, तो आप ऐसा करा करो, आप हमें सिर्फ यहाँ पर target and stop loss provide कराया करो और अब अपने टेलीग्राम चैनल पे जो आपने पर्टिकुलर स्टॉक्स हमें प्रोवाइड कराए हैं वो स्टॉक्स का आप टेलीग्राम चैनल पे चार्ट का स्क्रीनशॉट भेजना और उसके बाद आप नीचे लिखना कि ये पर्टिकुलर स्टॉक मैंने क्यों सेल के लिए दिया। तो वहाँ पर आपकी टेलीग्राम चैनल पे नॉलेज भी गेन हो जाएगी, प्लस यहाँ पर आपको ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं होगी। आप यहाँ पर टारगेट एंड stop loss को नोट कर लीजिएगा और आप कल intraday में पैसा कमाना शुरू कर देंगे। सो गाइस, वीडियो को ना लंबी करते हुए मैं सबसे पहले आपको ये बताना चाहूँगा, क्योंकि गाइस सब लोग मुझे कहते हैं कि आप लोग जब पांच Intraday Calls देते हैं तो उसमें बताइए भी करिए कि आपके क्या क्या टारगेट्स हिट हुए या क्या क्या stop loss हिट हुए। तो हमने आज आप लोगों को ट्रेड करने के लिए दिया था अपोलो टायर्स, स्ट्राइड फार्मा जो स्टार के नाम से था, कॉनकॉर, बायोकॉन एंड औरो फार्मा। सो आप देख सकते थे कि Apollo tyre, star and Concor ये तीन तो मिड कैप के हम आप मान के चल सकते थे कि गेनर ही थे और इनके टारगेट्स अचीव हो गए थे। बायोकॉन का भी टारगेट हमारा अचीव हो गया था। औरो फार्मा का ट्रेड ही नहीं बना। हमने आपको कहा था ट्रिपल सिक्स के ऊपर जब पंद्रह मिनट की कैंडल बनती है और उसके ऊपर जब वो कैंडल ब्रेक करेगी आपको तब ट्रेड लेना है, तो गाइस नहीं हुआ। ट्रिपल सिक्स के ऊपर कैंडल बनी, पर वहां पर जब हमने देखा कि उसके ऊपर कोई कैंडल निकल ही नहीं पाई, उसके आसपास आते ही कैंडल नीचे आ जाती थी, तो हम उसके ऊपर हमारा कोई ट्रेड नहीं बन पाया। सो पाँच में से चार के हमारे टारगेट हिट हो गए और एक का ट्रेड नहीं हो पाया। सो एट द एंड हम पॉजिटिव ही निकले हैं। गाइज, जैसा कि आप जानते हैं कि हम आप लोगों के लिए एक लाइव ऑनलाइन सेशन स्टार्ट कर रहे हैं लाइव मार्केट में, जिसमें हम आप लोगों को technical analysis के बारे में सिखाएंगे भी, जो पर्टिकुलर इंपॉर्टेंट पैटर्न्स हैं वो भी सिखाएंगे, प्लस हम आपको लाइव मार्केट में intraday ट्रेड्स भी करके दिखाएंगे। ट्रेड्स इन द सेंस कि हम आप लोगों को बताएंगे कि ये पर्टिकुलर स्टॉक intraday में अच्छा लग रहा है या नहीं अच्छा लग रहा। सो इस हिसाब से आप हमारे जो भी रिस्पॉन्सेज हैं तो उससे साथ ज्वाइन हो सकते हैं। सो, अब हम बढ़ते हैं पर्टिकुलर पहले स्टॉक पे। तो हमारा जो पहला स्टॉक है वो है TECH MAHINDRA, जो आपको बाय करने की सलाह दी जाएगी 525, 531 तक के टारगेट्स के साथ। stop loss आप 507 का लगा सकते हैं।
BHARTI AIRTEL आपको बाय करने की सलाह दी जाएगी। 529 के ऊपर बाय करना होगा। 534, 543 के टारगेट्स भी हम एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। 517 का हमें stop loss मेंटेन करके BHARTI AIRTEL के अंदर चलना पड़ेगा। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, आपको नीचे टेलीग्राम चैनल शो कर रहा होगा। सो यहाँ पर आप ज्वाइन हो सकते हैं अगर आप लोगों को चार्ट्स की इंक्वायरी चाहिए या आपको और भी लाइव मार्केट में अपडेट्स प्रोवाइड करते हुए चाहिए होंगे। थर्ड स्टॉक आता है गाइस MFSL, जो कि हम मैक्स फाइनेंशियल सर्विस के नाम से जानते हैं। शॉर्ट करने की सलाह है तो गाइस टोटल तीन स्टॉक बाय हैं, दो शॉर्ट हैं, तो आप उस हिसाब से मार्केट में ट्रेड कर सकते हैं क्योंकि मार्केट दोनों तरीके से काम कर रही है, मार्केट ऊपर भी है नीचे भी है। तो वॉलेटिलिटी के चक्कर पे आप बाय और शॉर्ट अगर करके चलेंगे, अगर आप इसका कॉम्बिनेशन लेकर चलेंगे तो आप definitely at the end of the time एक प्रॉफिट लेकर ही एग्जिट करेंगे। सो शॉर्ट की सलाह है 441.5 के नीचे आपको शॉर्ट करना है। 436 एंड 428 तक के टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। stop loss आपको 450 का मेंटेन करके रखना पड़ेगा। VOLTAS शॉर्ट है, सेकंड शॉर्ट है गाइस ये। 438, 432 का टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। stop loss आपको 451 का मेंटेन करके रखना पड़ेगा। लास्ट आते हैं गाइस PVR पे। PVR पे हमने एट द मार्केट के एंड पे एक बहुत अच्छी खासी रिकवरी देखी और रिकवरी के चलते हमने देखा कि वहाँ से 40 पॉइंट के अपने बॉटम से रिकवरी आ गई थी। सो, अब शायद जो आप देख रहे हैं कि जो कोरोना वायरस के चक्कर में जो ग्रीन जोन और जो रेड जोन है, तो हम न्यूज़ में आ रहा है कि एक तरीके से शायद ग्रीन जोन में आप सिनेमा ओपन हो सकते हैं, तो PVR के लिए एक पॉजिटिव न्यूज़ आ सकती है। सो, हम PVR को बाय करने की सलाह दे रहे हैं। 930, 921 तक के टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। 897 का आपको stop loss मेंटेन करके चलना पड़ेगा। गाइस जब हम NIFTY और BANK NIFTY की बात करते हैं तो बेसिकली हम आप लोगों को इस वीडियो पे NIFTY और BANK NIFTY को चार्ट्स में समझाते हैं और आपको लेवल्स और स्टॉप लॉसेस बताते हैं। सो गाइस वीडियो ना लंबी हो जो हमारे व्यूअर्स की तरफ से आ रहा था, तो हम आप लोगों को इसी पे लेवल बता देते हैं बाय और सेल के। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं बाय आपको NIFTY करना है 9250 के ऊपर, 9320, 9360 तक के टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और शॉर्ट करना है आपको 9140 के नीचे, 9060, 8990 का टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। गाइस मैं 2-3 दिन से जब भी वीडियो बना रहा हूँ एग्जैक्ट ये इसी रेंज के अंदर काम कर रहा है, तो मैंने आप लोगों को पहले से ही बता रखा है कि सेल और बाय का रेंज आपको पता होगा, तो जब भी इस लेवल के नीचे जाएगा तभी हमें शॉर्ट करना है। आप अगर चार्ट्स को ओपन करके देखेंगे तो आप ये देखेंगे कि 9150 के नीचे नहीं जाता, एग्जैक्ट वहाँ पर आके सपोर्ट लेके उछल जाता है और 9250 तक जाता है। सो ये 100 रुपये की रेंज है, 100 रुपये के रेंज में भी आप ट्रेड कर सकते हैं या फिर इसके ऊपर ब्रेकआउट या नीचे ब्रेकडाउन होने का भी वेट कर सकते हैं, तो आपको अच्छे लेवल्स प्रोवाइड हो जाएंगे। BANK NIFTY की बात करें तो गाइस BANK NIFTY भी आपको 19640 के ऊपर बाय करके चलना पड़ेगा। 19820 और 19530 का stop loss आप मेंटेन करके रख सकते हैं।
सेल बिलो 19420 का होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में भी कहा था कि पर्टिकुलर एक कैंडल का ट्रेंड लाइन ने नीचे ब्रेकडाउन दे दिया है। ब्रेकडाउन देने के बाद हमने आपको कहा था कि जब ब्रेकडाउन देती है तो नेक्स्ट कैंडल जो होनी चाहिए वो उसके नीचे क्लोज होनी चाहिए, तभी हम ट्रेड लिया करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि अगर आप 15 मिनट्स का चार्ट ओपन करके देखेंगे, अगर आप मेरी वरना प्रीवियस वीडियो देखेंगे तो वहाँ पर हमने आपको बताया था कि मल्टीपल टाइम फ्रेम पे वो उस लेवल के नीचे नहीं जा रहा, वहाँ पर ही सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है। तो ये फॉल्स ब्रेकडाउन से आपको बहुत कॉशियसली रहना है। जब भी वो उस पर्टिकुलर कैंडल को ब्रेक करेगा नीचे, तभी आप लोगों को ट्रेड लेना है सेल की साइड में, और वो है level nine four four nineteen four twenty का। सो गाइस अब हम बढ़ते हैं options strategy पे। तो options strategy पे जो हमने स्टार्ट करा है तो उसमें सबसे पहला options strategy मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, वो है गाइस TECH MAHINDRA का। सो TECH MAHINDRA हमने आपको इसमें भी बाय करने की सलाह दी है। सो मुझे लगता है कि ये 15-20 दिन के अंदर अंदर TECH MAHINDRA बहुत अच्छे लेवल्स दे सकता है। सो अभी अराउंड ये TECH MAHINDRA 510 या 512 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो आपको जो पर्टिकुलर बाय करना है वो TECH MAHINDRA की 520 की मई की कॉल बाय करनी होगी, 2023 के आसपास बाय करनी होगी। आज हमने अपने क्लाइंट्स को भी 22 के आसपास बाय करवाई थी, जिसका 1200 का लॉट है और हमने अपने क्लाइंट्स को 27 पे एग्जिट करवा दिया था। सो गाइस अभी भी इसे होल्ड है क्योंकि अभी भी अपने लेवल्स पे आ चुका है। हम एग्जाम्पशन लेकर चल रहे हैं जो पर्टिकुलर चार्ट्स में दिखा रहा है कि एक कप एंड हैंडल पैटर्न बन सकता है या फिर एक उसके साथ A B equals to C D pattern भी इसमें पर्टिकुलर बन रहा है। एंड हम देख सकते हैं कि बॉटम से एक हैमर बना है और जो आज की कैंडल बनी है वो एक गैप अप के साथ ऊपर की तरफ क्लोज करते हुए देखिए, तो यानी कि नीचे से एक रिवर्सल आ रहा है। और अगर हम पर्टिकुलर एक मंथली चार्ट इसका ओपन करते हैं तो इसमें पर्टिकुलर एक हम देख रहे हैं गाटले पैटर्न बनते हुए आ रहा है जो बुलिश है। तो गाइस हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मिनिमम टू मिनिमम 560 तक के लेवल्स हमें शायद मई के एक्सपायरी के अंदर देखने को मिल सकते हैं या टेस्ट करते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो एक टू बीस से तेईस रुपये के आसपास अब इसे बाय कर सकते हैं। 48 का टारगेट होगा, 13 रुपीज़ का आपको stop loss मेंटेन करना पड़ेगा और 13 रुपीज़ का गाइस क्लोजिंग बेसिस के अंदर stop loss होगा। सो गाइस ये था हमारी एनालिसिस और मैं इसी के साथ वीडियो को एंड करता हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आए होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। गाइस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साइड में बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, जिससे जब भी हम अपनी नई वीडियोस डालें तो आप सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन अपने यूट्यूब या ईमेल के थ्रू आपको सबसे पहले मिल जाए। सो गाइस ये पर्टिकुलर चैनल पे आप लोगों को बहुत डेफिनेटली अच्छी चीज़ें प्रोवाइड हो रही हैं, तो आप हमारे साथ बने रह सकते हैं या अपने फ्रेंड्स को भी जोड़ सकते हैं और उन्हें कह सकते हैं कि वो हमारे चैनल के थ्रू कुछ स्टडी करिए। और गाइस अगर आप वो लाइव सेशन जाते हैं जो हम आप लोगों के साथ लाइव मार्केट में करेंगे, तो आपको नीचे मैंने एक वीडियो का लिंक दे रखा है, उस वीडियो के लिंक को क्लिक करिएगा और उसके डिस्क्रिप्शन के नीचे आपको एक फॉर्म दिया जाएगा, तो उस फॉर्म का लिंक होगा। अगर जैसे आप लिंक को क्लिक करेंगे तो एक फॉर्म आपके सामने आएगा, तो उस फॉर्म को जब आप क्लिक करेंगे, फिल करेंगे, तो गाइस उसी टाइम में आप, आप लोगों को एक लिंक सेंड करूंगा और मंडे से हम अपनी ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट कर देंगे। तो गाइस इसी के साथ मैं वीडियो को वाइंड अप करता हूं और मैं shivansh bhasin मिलता हूं आपसे कल वीडियो में। Signing off.